Hello students, a very very welcome to IFAS। तो Students, IIT JAM 2024 India के बहुत सारे स्टूडेंट्स का सपना होगा कि इस एग्जाम में मैं जाऊंगा, एग्जाम में अच्छे तरीके से क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करूंगा और एक अच्छे रैंक के साथ किसी एक अच्छे IIT में अपना पोस्ट ग्रेजुएशन भी कंप्लीट करूंगा। और इसी सपने के वजह से बहुत सारे स्टूडेंट्स इस एग्जाम को लिए पहले से ही प्रिपरेशन कर रहे होंगे। कुछ स्टूडेंट्स फर्स्ट ईयर ग्रेजुएशन से, तो कुछ स्टूडेंट्स लास्ट ईयर ग्रेजुएशन से प्रिपेयर कर रहे होंगे। बट क्या आपको पता है कि इसमें से 90 to 95% student ऐसे होंगे जो IIT JAM exam को अच्छी तरीके से समझ नहीं पाते, उसकी प्रिपरेशन अच्छी तरीके से कर नहीं पाते, और इसीलिए 95% Students IIT से या फिर NIT से MSc कर नहीं पाते। तो क्या रीजंस होते हैं जिसके वजह से स्टूडेंट्स को इतनी सारी प्रिपरेशन करने के बाद या फिर अच्छे से प्रिपरेशन करने के बाद भी NIT में या फिर IIT में अपनी MSc के लिए एक सीट भी बना नहीं पाते? तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ऐसे कौन से रीजंस है जिसके वजह से वो जो 95% Students है वो स्टूडेंट्स एग्जाम में कभी कभी क्वालिफाई करते हैं, अच्छी रैंक लेके नहीं आते या फिर क्वालिफाई ही नहीं कर पाते। तो चलिए स्टूडेंट्स जानते हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, जिन टॉपिक्स के कारण, वो टॉपिक्स जिनके कारण आपके IIT JAM का सपना शायद सपना ही रह जाएगा। तो आपको पता होना चाहिए कि कौन कौन से रीजंस है जिसके वजह से आपकी एग्जाम क्वालिफिकेशन जो है उसमें आप फेल कर सकते हो, और आपको उसके लिए एक बहुत ही बढ़िया सा सॉल्यूशन भी निकालना होगा। तो सबसे पहला टॉपिक जो आप यहाँ पे देखोगे स्क्रीन पे कि स्टूडेंट्स एक माइंड में ऐसा बना चुके हैं कि भाई IIT JAM की एग्जाम है तो एक अलग लेवल की एग्जाम होगी, उसके सामने हम कुछ भी नहीं। और इसी को माइंड में बैठाते हुए या फिर विदाउट प्रिपरेशन स्टूडेंट्स करते क्या है, विदाउट प्रिपरेशन क्वेश्चन पेपर देख लेते हैं। अब भाई अगर किसी ने प्रिपरेशन नहीं की है तो उसको कैसे वो पेपर आसान लगेगा, उसको तो पेपर फिर डिफिकल्टी लगना है। तो इसीलिए स्टूडेंट्स एग्जाम के प्रेशर में चले जाते हैं। स्टूडेंट्स को लगता है कि IIT JAM की जो एग्जाम है बहुत डिफिकल्ट है और मैंने कितनी भी प्रिपरेशन कर ली फिर भी मेरे नंबर अच्छे नहीं आएंगे, मेरी रैंक अच्छी नहीं आएंगी। और इसीलिए स्टूडेंट्स का माइंडसेट स्टार्टिंग से ही निगेटिव बनता जाता है।
तो सबसे पहले याद रखिए स्टूडेंट्स कि एग्जाम में जितने भी क्वेश्चंस आएंगे उसमें से 100% मतलब सारे के सारे क्वेश्चंस आपके सिलेबस से ही आएंगे और कहीं से क्वेश्चंस पेपर में क्वेश्चंस नहीं निकलते हैं। हालांकि टेक्निक अलग होती है लेकिन वो सारे क्वेश्चंस आपके सिलेबस से ही आएंगे। ये अगर आप सोच आपकी होगी और इस सोच के साथ आप प्रिपरेशन कर लोगे तो आपको एग्जाम का प्रेशर जो है वो बिल्कुल नहीं आएगा। और मेरा मानना यह है कि जब तक आप प्रिपरेशन नहीं करते, हाँ आपको किसी से एडवाइस लेनी चाहिए कि किस तरीके से क्वेश्चंस पेपर निकलता है, क्वेश्चंस की लेवल क्या है, या फिर कोई एक पेपर देखना चाहिए और आइडिया लगानी चाहिए कि चलो भाई चलो इस लेवल का पेपर निकलता है तो मुझे प्रिपरेशन जो है इससे थोड़ी सी और एक्स्ट्रा लेवल की करनी है। बट उतना ही उससे रखिए, इससे ज्यादा उससे कुछ मत लीजिए, क्योंकि स्टूडेंट्स ये सोचेगा कि मेरे को 65 में से सिर्फ 10 क्वेश्चन ही सॉल्व हुए तो मेरे को इतना भी नॉलेज नहीं है कि मैं क्वालिफाई भी कर दूं। ये माइंडसेट अगर स्टूडेंट्स पहले ही पेपर में या फिर स्टार्टिंग में ही रखेगा तो स्टूडेंट स्टार्टिंग से ही फीडबैक, मतलब you can say कि बैकफुट पे खेलता रहेगा और स्टार्टिंग से ही वो निगेटिव थिंकिंग उसके दिमाग में चलती रहेगी कि नहीं भाई एग्जाम बहुत बड़ी है और मेरे को इसको क्वालिफाई करने के लिए बहुत डिफिकल्ट है। तो सबसे पहली बात, एग्जाम का प्रेशर बिल्कुल ना ले। दूसरी बात, फोकस। यस स्टूडेंट्स, फोकस कीजिए हर एक चीज के ऊपर। ऐसा मत सोचिए कि ये आएगा तो कर, चलो ठीक है ये नहीं आ रहा इसको नहीं करता, ये आ रहा है इसको करता हूं। देखिए ये मैथमेटिक्स है, यहाँ पे हर एक चीज एक दूसरे के साथ रिलेटेड है। तो शायद संभव है कि आपको ग्रुप 3 की कोई कंसेप्ट लीनियर अलजेब्रा के किसी कंसेप्ट से समझ में आ जाए, वो कनेक्शन, वो ब्रिज आप बना पाए और लीनियर अलजेब्रा के किसी कंसेप्ट के वजह से आपको ग्रुप 3 की कोई डिफिकल्ट कंसेप्ट जो आपको लग रही थी वो समझ में आ जाए। तो फोकस पढ़ाई करते टाइम रखना काफी जरूरी है। आपको पता हो कि आप किसकी प्रिपरेशन कर रहे हो, आप कौन से टॉपिक की प्रिपरेशन कर रहे हो, इस टॉपिक के ऊपर अब तक कितनी बार पेपर में क्वेश्चन आए और कौन से लेवल के क्वेश्चंस आए, कौन से पैटर्न के क्वेश्चंस आए। ये आप तभी कर पाओगे जब आपके पास एक प्रॉपर एनालिसिस होगा और एक अच्छा फोकस के साथ आप प्रिपरेशन कर रहे होंगे। तो अपने फोकस को बिल्कुल भी डगमगा मत दीजिए, अच्छे से प्रिपरेशन कर लीजिए प्रॉपर फोकस के साथ। थर्ड जो पार्ट है आप लोगों के लिए जो कि आपके यहाँ पे दिख रहा है कि लैक ऑफ एक्सपर्ट गाइडेंस, ये काफी इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स। मैं तो बोलूंगा आज के सभी के सभी पॉइंट्स में से सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो वो ये है। उसके पीछे रीजन क्या है?
रीजन यह है स्टूडेंट्स कि अगर आप IIT JAM की एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो और आपके आसपास आपके नेबर में जितने भी लोग हैं, अगर वो बोल रहे हैं कि IIT JAM की एग्जाम डिफिकल्ट होती है और आप उनकी बात सुन रहे हो, तो फिर आप कहीं ना कहीं गलती कर रहे हो। क्यों? क्योंकि वो लोग IIT में नहीं गए हैं और वो IIT के बारे में बात कर ले। आपका कोई सीनियर हो, जूनियर हो जो IIT में गया नहीं है और IIT के एग्जाम के ऊपर कोई वो स्टेटमेंट रखता है तो वो बिल्कुल गलत है। क्यों? तो उनको पता नहीं है कि वो क्वेश्चन पेपर किस लेवल की है, उनको पता नहीं है कि वहां पे फ्यूचर कैसा होगा। वो वही स्टूडेंट्स बता सकते हैं जो IIT JAM exam को अच्छे से क्वालिफाई कर चुके हैं और IIT में अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो एक्सपर्ट से गाइडेंस लेना काफी इंपॉर्टेंट है। किसी भी सीनियर से, जूनियर से, जो भी दिखे उससे गाइडेंस मत लीजिए। किसी को भी मत पूछिए कि IIT JAM exam मेरे से क्वालिफाई होगी कि नहीं। आपका खुद का नॉलेज खुद जज करना सीखिए, किसी और को जज करने के लिए मत बिठाइए। और गाइडेंस जो भी लेना हो कि प्रिपरेशन कैसे कर ले या फिर इस सब्जेक्ट को कैसे पढ़ूं, यहां पे मैं मार्क्स कैसे लेके आऊं, मेरा डोमेन कौन सा है, कौन से टॉपिक से जिससे मुझे डिफिकल्टी को फेस करना पड़ सकता है, या फिर मेरी गलतियां कहां कहां हो सकती है, ये सारे क्वेश्चंस उससे पूछ लीजिए जो IIT JAM के एग्जाम की प्रिपरेशन करवाने में एक्सपर्ट हो या फिर ऑलरेडी IIT में अपनी MSc complete कर रहा हो। तो इस चीज को माइंड में बिल्कुल बिठा के रखिए कि आपका जो गाइडेंस, जो भी गाइड आपको करेगा वो एक बहुत ही बढ़िया गाइडेंस करता होगा अपने फील्ड में, अपने IIT JAM के एग्जाम में, तभी जाके उससे गाइडेंस ले लीजिए। ओके, इसके बाद का नेक्स्ट जो रहेगा ओवर एक्सपेक्टेशन। स्टूडेंट्स की ओवर थिंकिंग बनती जाती है। बहुत सारे स्टूडेंट्स मैंने देखे हैं जो मतलब ये तो ऐसा रहता है कि कुछ स्टूडेंट्स ऐसा सोचते हैं कि मैं इतनी प्रिपरेशन कर ली है मैंने कि अब मैं 100 में से कम से कम 90 टू 95 मार्क्स मिनिमम लेके आ जाऊंगा। या फिर कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो काफी अच्छी प्रिपरेशन करते होते हैं, उनसे एग्जाम्पल्स भी सॉल्व होते हैं, लेकिन फिर भी वो इतना बार बार उसके ऊपर सोचते, इतना सोचते हैं और एक स्टेज पे जाके वो निगेटिव में चले जाते हैं कि यार कितनी भी प्रिपरेशन कर लो फिर भी क्वेश्चन सॉल्व नहीं होता। तो स्टूडेंट्स ये एक चीज को याद रखिए कि दुनिया का कितना भी बड़ा एक्सपर्ट हो, ऐसा हो ही नहीं सकता कि उसके पास कोई भी क्वेश्चन हो और वो तुरंत उसका सवाल का जवाब दे दे। तो ये माइंडसेट में बिठा के लीजिए। आप भले ही 100 क्वेश्चन सॉल्व कर लो या फिर 1000 क्वेश्चन सॉल्व कर लो, मैं ये उन स्टूडेंट्स के लिए बता रहा हूँ जो सोच रहे कि मेरी प्रिपरेशन काफी अच्छी हो चुकी है और मैं बहुत अच्छे मार्क्स लेके आऊंगा। तो मैं बताना चाहूंगा कि भले आप 100 क्वेश्चन सॉल्व कर लो या फिर 1000 क्वेश्चन सॉल्व कर लो, आप जब एग्जाम में उतरोगे तो जो 65 क्वेश्चंस होंगे वो सारे के सारे आपके लिए नए क्वेश्चंस होंगे स्टूडेंट्स।
और अगर कोई स्टूडेंट सोच रहा है कि मैंने प्रिपरेशन कर ली फिर भी डिफिकल्ट जा रहा है, फिर भी ये हो रहा है, तो आपको कहीं ना कहीं फोकस करना चाहिए। कॉन्फिडेंस तभी आएगा जब आप देखोगे आपके पुराने वर्क की तरफ, आपके लास्ट के 6 महीने की, 7 महीने की, 5 महीने की मेहनत की तरफ। तो आप सभी को पता है कि स्कोर जो होता है किसी भी क्रिकेट मैच का, वो प्लेयर्स के ऊपर नहीं, वो उस पिच के ऊपर डिपेंड रहता है। किस तरीके की पिच वहां पे क्रिकेट में खेलने वाले, किस तरीके की पिच के ऊपर खेलने वाले हैं, ये डिसाइड करता है कि वहां पे कौन सा स्कोर जो है वो सेफ है। आगे वाली टीम, बॉलिंग टीम या फिर बैटिंग टीम, ये डिसाइड कम करती है एज कंपेयर टू पिच। तो याद रखिए उस एग्जाम में क्या होगा ये आप एग्जाम में जाने के बाद ही आपको पता चलेगा। क्वेश्चन पेपर डिफिकल्ट निकलेगी या फिर इजी निकलेगी ये आपको एग्जाम में जाने के बाद ही पता चलेगा। तो इसको लेके माइंड में ज्यादा बिल्कुल भी मत सोचिए। और लास्ट वाला पॉइंट जो मैं आप सभी स्टूडेंट्स को बताना चाहूंगा, लैक ऑफ कंसिस्टेंसी। प्रिपरेशन जब भी कर रहे हो तो याद रखिए कि पर्टिकुलर टाइम, ऐसा नहीं कि आज मैंने 12 घंटे कर ली, दूसरे दिन मैंने 10 घंटा कर लिया, तीसरे दिन 6 घंटा और पांचवें दिन प्रिपरेशन ही नहीं। तो एक कंसिस्टेंसी बनाए रखे, दिन के 6-6 घंटे, 4-4 घंटे, जो भी आप पर्टिकुलर स्लॉट बनाए रखे हो वो हर एक स्लॉट में प्रॉपरली प्रिपरेशन कर लीजिए। अगेन सेकंड टॉपिक फोकस के साथ। तो अगर आप इन चीजों को ऊपर अच्छे से गौर फरमाओगे और अच्छे से समझ लोगे तो आप लोगों को आपकी जो प्रिपरेशन है वो अच्छे से आप लोग यहाँ पे कर पाओगे। तो मैं आशा करता हूं स्टूडेंट्स कि आप सभी स्टूडेंट्स को ये जो पॉइंट से समझ में आए होंगे और आप में ये सारी जो खूबी होगी वो आ जाएगी कि आप एग्जाम का प्रेशर कैसे हैंडल करोगे, आप फोकस कैसे मेंटेन करोगे, आप कौन से एक्सपर्ट से अपना गाइडेंस लोगे, आपकी एक्सपेक्टेशन कैसी होगी एग्जाम के लिए और आपकी कंसिस्टेंसी कैसी होगी। तो मिलते स्टूडेंट्स जल्द ही किसी एक और नए वीडियो के साथ, एक और नए कंटेंट के साथ जो आपको हेल्प करेगा आपके IIT JAM का सपना पूरा करने में। So thank you so much for watching this video. Wish you all the very best for your preparation and happy learning. Thank you.